Hi everyone, this is Kanhaiya Patel and welcome to my YouTube channel. And आज हम डिस्कस करने वाले हैं electromagnetic radiation. MSc first semester chemistry में एक सब्जेक्ट होता है स्पेक्ट्रोस्कोपी। स्पेक्ट्रोस्कोपी uh, का जब हम uh, पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ये uh, हमारे बीएससी से थोड़ा डिफरेंट होता है, बहुत ही विस्तारित रूप से यहाँ पढ़ाई करेंगे। तो जब हम स्पेक्ट्रोस्कोपी इस MSc में पढ़ेंगे तो हम इसमें देखेंगे Raman spectroscopy, microwave spectroscopy, infrared spectroscopy और तीन यूनिट पढ़ेंगे इसके अलावा। लेकिन उससे पहले जो है यूनिफाइंग प्रिंसिपल होता है एक यूनिट, मतलब सबसे पहले हम बेसिक इलेक्ट्रोस्कोप, एक्चुअली जो स्पेक्ट्रोस्कोपी में हम पढ़ेंगे क्या, बेसिक चीज़ क्या है वो उसको जान लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम ELECTROMAGNETIC RADIATION से ही शुरू करते हैं। इसके बारे में बहुत लोग जानते भी होंगे, पर ELECTROMAGNETIC RADIATION क्या होता है, इसको किस प्रकार से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं MSc में, साथ ही साथ इसको किस तरीके से आप लिखें जिससे आपको फुल नंबर मिले। ये जो है बड़े क्वेश्चंस में भी आ सकते हैं, छोटे क्वेश्चंस में भी आ सकते हैं। तो ELECTROMAGNETIC RADIATION को विस्तारित रूप से समझने के लिए सबसे पहले उसका डेफिनेशन देखते हैं, ELECTROMAGNETIC RADIATION देखते हैं। ELECTROMagnetic radiation range from the electric wave of low frequency through ultraviolet rays, visible spectrum and infrared rays to the high frequency, low wavelength, X-rays and gamma rays. It is said to have a dual nature exhibiting both wave and particle characteristic. ये परिभाषा जो है एक सिंपल सा परिभाषा है। जैसे आपको मान लो पूछ जाता है ELECTROMAGNETIC RADIATION क्या है, तो आपको ये परिभाषा लिख, लिखना चाहिए। बहुत ही बहुत ही विस्तारित रूप से, बहुत ही अच्छे से ये समझाता है। ये परिभाषा ये कहता है कि जो ELECTROMAGNETIC RADIATION होते हैं, क्या होते हैं देखिए, जो हमारे सन से जो हमको प्राप्त होते हैं, ये जो ELECTROMAGNETIC RADIATION, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन होते हैं, ये होते हैं एनर्जी का एक स्रोत होते हैं, ठीक है। ये जो है एक एनर्जी फॉर्म में हो, एनर्जी के फॉर्म में होते हैं। तो सन से जो पृथ्वी में जो रेडिएशन पहुंचता है वो फॉर्म ऑफ एनर्जी में पहुंचता है। तो देखिए ELECTROMAGNETIC RADIATION क्या होता है, ये ELECTROMAGNETIC RADIATION है तो सबसे पहले रेंज तो क्या होता है, ये बढ़ते जाता है। Electric wave of low frequency, जैसे पहले इसका लो frequency होगा, उसके बाद हाई frequency की ओर बढ़ते जाता है। तो लो frequency में क्या होते हैं देखिए, ultraviolet rays, visible spectrum, infrared rays, ये सब लो, लो, लो frequency में होते हैं। जब ये wavelength जो है, जब ये ELECTROMAGNETIC RADIATION जो होता है, ये जब हाई frequency की ओर जाता है तो इसका wavelength लो हो जाता है और हाई frequency में एक्सरेज और गामा रेज आते हैं। और ये भी कहा, और आपको पता ही होगा कि जो ELECTROMAGNETIC RADIATION होते हैं वो डुअल नेचर प्रदर्शित करते हैं, मतलब तरंग के रूप में भी गति करते हैं और कण के रूप में भी गति करते हैं। तो इसी को लेकर जो है, उसके डुअल नेचर को लेकर जो है दो मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरीज दिए गए हैं, जिसको हमको यहाँ पे डिस्कस करना है।
तो, तो पहला थ्योरी होता है wave theory of electromagnetic radiation. इसको जो है मैक्सवेल ने दिया था। तो मैक्सवेल क्या कहते हैं, Maxwell found that the electromagnetic radiation is made up of two mutually perpendicular sinusoidally oscillating electric and magnetic field in planes at right angle to each other as a sine wave as shown below, जैसे कि दिखाया गया है। तो वेव थ्योरी को जो है मैक्सवेल ने दिया था और उन्होंने ये बताया था कि जो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव होता है, जैसे ये जो है एक फॉर्म है electromagnetic wave का, वे जैसे कि जब ये सूर्य से पृथ्वी में electromagnetic wave आ रहा है तो क्या होता है, एक उसमें दो फील्ड होता है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है और एक मैग्नेटिक फील्ड होता है, और दोनों जो है परपेंडिकुलर होते हैं एक दूसरे के। ये जो डैश डैश में है ये मान लो ऊपर की ओर गया है, ये अंदर की गया है, तो दोनों जो है परपेंडिकुलर होते हैं, जो मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड होते हैं परपेंडिकुलर एक दूसरे के होते हैं, और इस तरह जो होते हैं तरंगे ELECTROMAGNETIC RADIATION जो होती हैं वे तरंगों के रूप में गति करते हैं और पृथ्वी तक पहुंचते हैं। सूर्य भी इसका एक स्रोत है। इलेक्ट्रिक अब ELECTROMAGNETIC WAVE को जो है हम कई प्रकार से कैरेक्टरिस्ट उसके कई कैरेक्टर होते हैं जिसके द्वारा हम इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे ELECTROMAGNETIC RADIATION को जो है wavelength, frequency, wave number के द्वारा हम समझ सकते हैं, पैरामीटर्स में बांटा गया है। जैसे wavelength, इसको लैम्डा से प्रदर्शित करते हैं। अब wavelength क्या होता है देखिए, the distance between two peak और two through through is called a wavelength. Lambda express in many unit. जो wavelength होता है कई यूनिट्स में हम इसको बांट सकते हैं, एमस्ट्रॉन्ग, माइक्रोमीटर, नैनोमीटर के द्वारा इसको प्रदर्शित किया जाता है। तो wavelength क्या होता है समझिए, जैसे कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन होता है तो wavelength क्या होता है, ये जो दो जो हैं जो तो जो वेव, हाँ, जो wavelength होते हैं ये जो जिसको लैम्डा से प्रदर्शित किया जाता है, ये जो दो ELECTROMAGNETIC RADIATION के दो पीक हैं उनके बीच के डिस्टेंस को जो है wavelength कहा जाता है। और इसका फार्मूला जो है जो lambda equal to one upon ये वेव, ये wave number है, ये frequency सी अपॉन frequency के बराबर होता है। इस प्रकार wavelength होता है। अब वेव frequency को समझने के लिए अब देखते हैं frequency जो कि ELECTROMAGNETIC RADIATION से ही संबंधित है। frequency को जो है वी से प्रदर्शित किया जाता है। और जो frequency क्या होता है, the number of complete wavelength unit passing through a given per second is called frequency. It is measure as a cycle per second called hertz और अ फ्रेस्नल के द्वारा इसको प्रदर्शित किया जाता है। कहता है क्या, देखिए ये ELECTROMAGNETIC RADIATION है तो एक सेकेंड गिवन एक सेकेंड में एक पर्टिकुलर जगह में जो है एक सेकेंड में कितने जो है लेंथ, wavelength जो होते हैं वहाँ से पास होते हैं, wavelength जो पास होते हैं उसको जो है frequency कहा जाता है। frequency का फार्मूला होता है V is equal to C upon lambda and C upon wave C point wave number के द्वारा भी इसको डिनोट किया जाता है। अब wave number क्या होता है, इसको वी डैश से we put बार अगर पुट करते हैं तो इससे इसको प्रदर्शित करते हैं। It is a number of wave, ये जो है नंबर ऑफ wavelength के नंबर है जो कि एक सेंटीमीटर जो जगह दिया गया है इसमें इस पर्टिकुलर सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर के जगह में कितने wavelength जो होते हैं पास करते हैं उसको वेव wave number कहा जाता है। इसको जो है केसर्स यूनिट सेंटीमीटर माइनस वन से भी इसको डिनोट करते हैं। तो wave number बराबर one upon wave length equal to V upon C द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इसका फॉर्मूला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना चाहिए। एंड द velocity भी एक इंपॉर्टेंट है जिसको जी है बड़े वी के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। और the product of wave length and frequency is equal to the velocity of the of the wave in the medium, इसका परिभाषा है। तो जो प्रोडक्ट हमको जो wavelength और frequency से जो प्रोडक्ट होता है वो wavelength के velocity के बराबर होता है। जैसे कि ये velocity is equal to V upon wave length and V upon V dash four. Velocity has a unit of centimetre minus one और metre metre second minus one इसका velocity का यूनिट होता है। तो यही सिंपल सा जो है हमको ELECTROMAGNETIC RADIATION अगर आता है तो ELECTROMAGNETIC RADIATION का एक सिंपल सा परिभाषा, उसके बाद इसका जो है आपको ये चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है बनाना चाहिए। वेव थ्योरी इसका ELECTROMAGNETIC RADIATION का वेव थ्योरी समझाना चाहिए। उसका कहीं ये जो पॉइंट्स हैं wavelength, wavelength, wave number, frequency और ये velocity, ये सबको आप उसमें समझा सकते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जो है quantum theory of electromagnetic radiation के बारे में डिस्कस करेंगे। इस, इस वीडियो में बस इतना ही। तो I hope कि ये आपको यूज़फुल हो और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो अब इस टॉपिक से रिलेटेड जितना भी पॉइंट हो सकता था डिस्कस करने का हमने डिस्कस कर लिया है और ये Handmade Notes हैं जो आपके आ, काम आ सकते हैं। I hope कि आपके लिए यूज़फुल रहा हो। अगर इस तरह से और नोट्स और, और टॉपिक्स डिस्कस करना और टॉपिक्स जो है पढ़ना चाहते हैं तो please like, share and subscribe to my channel and thank you so much for watching.